Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। दोस्तों 10 मिनट Amrit Series को आगे बढ़ाते हुए आज हम डिस्कस करेंगे 2023 के प्रमुख निधन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों 2023 के ये जो प्रमुख निधन है ये जुलाई 2023 तक अपडेटेड हैं, तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर हो जाता है ये। और दोस्तों आप इस सीरीज के बारे में भी बताइएगा कि ये 10 मिनट की सीरीज आपको कैसी लगती है। इस सीरीज में दोस्तों हम किसी भी टॉपिक को बहुत ही कम समय में समझने का प्रयास करेंगे, उसको रिवाइज करने का प्रयास करेंगे, जिससे आपको आपके एग्जाम में हेल्प मिल सकेगी। पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना हो तो टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाइए, Studykar ऑफिशियल आप सर्च करेंगे तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। ज्वाइन करेंगे तो पीडीएफ भी मिल जाएगा। इसके अलावा पीडीएफ हमारे ऐप पर भी उपलब्ध है, तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। पहला क्वेश्चन है, जॉन वेनिस्टर गुड इनफ का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों वह एक वैज्ञानिक थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, the road और no country for old man उपन्यास के लेखक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो दोस्तों आंसर हो जाएगा इसका कॉर्मेक मैकार्थी। तो कॉर्मेक मैकार्थी का अभी हाल ही में निधन हो गया है और वो दो उपन्यास के लिए जाने जाते थे, the road और no country for old man. Silvio Berlusconi का निधन हो गया है, वह किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे? आंसर हो जाएगा इटली। तो इटली के पूर्व प्रधानमंत्री सिल्वियो बर्लुस्कोनी का निधन हो गया है, तो ये आप पॉइंट नोट कर लीजिएगा। गीतांजलि अय्यर का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो दोस्तों गीतांजलि अय्यर एक दूरदर्शन की एंकर थी जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। गूफी पेंटल का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों गूफी पेंटल एक एक्टर थे और बी आर चोपड़ा का जो सीरियल आया था महाभारत, उसमें उन्होंने शकुनी की भूमिका निभाई थी जिसके लिए वो प्रसिद्ध हुए थे। तो दोस्तों याद रखिएगा गूफी पेंटल कौन थे? एक एक्टर थे। सुलोचना लाटकर का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो दोस्तों सुलोचना लाटकर एक अभिनेत्री थी यानी एक्ट्रेस थी, उनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ है। लेखिका और नारीवादी अमा अता एडू का निधन हो गया है, उनका संबंध किस देश से है? तो दोस्तों अमा अता एडू का संबंध घाना देश से है, तो उनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोरी बोबी का 32 वर्ष में निधन हो गया है, वह किस देश की एथलीट थी? तो टोरी बोबी जो थी अमेरिका की एथलीट थी, तो इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। डॉक्टर एन गोपाल कृष्णन का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों वह एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। प्रकाश सिंह बादल का निधन हो गया है, वह किस देश के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो दोस्तों प्रकाश सिंह बादल पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री थे, उनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। उनका जन्म 1927 में हुआ था। तारिक फतेह का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों तारिक फतेह एक लेखक भी थे, पत्रकार भी थे और इन्होंने अपनी पत्रकारिता पाकिस्तान से शुरू की थी, फिर बाद में ये कनाडा चले गए, फिर दोस्तों इसके बाद वो इंडिया आ गए थे। तो याद रखिएगा तारिक फतेह कौन थे? एक राइटर थे और एक पत्रकार भी थे।
महिंद्रा समूह के पूर्व अध्यक्ष केशव महिंद्रा का निधन हो गया है, वह किस समूह के संस्थापक अध्यक्ष थे? तो हुडको समूह के वो संस्थापक अध्यक्ष थे। जलबाला वैद्य का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो दोस्तों जलबाला वैद्य एक रंगमंच अभिनेत्री थी, यानी थिएटर एक्ट्रेस थी, उनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। डॉक्टर जफरुल्ला चौधरी का निधन हो गया है, उनका संबंध किस देश से है? तो दोस्तों उनका संबंध बांग्लादेश से है। तो बांग्लादेश के एक एक्टिविस्ट थे डॉक्टर जफरुल्ला चौधरी, तो उनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। सारा थॉमस का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो दोस्तों वह एक उपन्यासकार थी जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। सलीम दुरानी का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों सलीम दुरानी एक क्रिकेटर थे, तो इनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ है। इंटेल के सह संस्थापक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? आंसर हो जाएगा गार्डन मूर। तो दोस्तों गार्डन मूर जो है इंटेल के सह संस्थापक थे, यानी को फाउंडर थे, इनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। वेद प्रताप वैदिक का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों वेद प्रताप वैदिक एक पत्रकार थे जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतीश कौशिक का निधन हो गया है, वह कौन थे? आंसर हो जाएगा अभिनेता और निर्देशक, यानी एक्टर भी थे और डायरेक्टर भी थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगला क्वेश्चन है, ए एम अहमदी का निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो दोस्तों वह कानून से संबंधित थे और भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी रह चुके हैं। कौन? A M Ahmadi. अगला क्वेश्चन है, ओम प्रकाश कोहली का निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से जुड़े थे? तो दोस्तों वह एक पॉलिटिशियन थे, राजनीतिक थे, तो उनका संबंध राजनीति से था और इसके अलावा वो गुजरात और मध्य प्रदेश के राज्यपाल भी रह चुके थे। परवेज मुशर्रफ का निधन हो गया है, वह किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो दोस्तों परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति थे जिनका 2023 में निधन हुआ है। अगला क्वेश्चन है, वाणी जयराम का निधन हो गया है, उन्हें किस वर्ष पद्म भूषण दिया गया था? आंसर हो जाएगा 2023 में। अगला क्वेश्चन है, के विश्वनाथ का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों के विश्वनाथ एक फिल्मकार थे, यानी फिल्म मेकर थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है और इसके अलावा उन्होंने एक्टर के रूप में भी काम किया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, बालकृष्ण दोषी का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो बालकृष्ण दोषी एक वास्तुकार यानी आर्किटेक्ट थे, उनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। नीलमणि फूकन का निधन हो गया है, वह किस भाषा के कवि थे? तो दोस्तों नीलमणि फूकन जो थे वो असमिया भाषा के कवि थे, जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। दुनिया की सबसे उम्रदराज महिला ल्यूसिल रेंडन का निधन हो गया है, उनका संबंध किस देश से था? तो दोस्तों जो दुनिया की सबसे उम्रदराज महिला थी ल्यूसिल रेंडन, उनका निधन हुआ है, उनका संबंध था फ्रांस से। किस देश से था दोस्तों? फ्रांस से। और इनकी मृत्यु जो है वो 118 साल में हुई थी।
अगला क्वेश्चन है, केसरीनाथ त्रिपाठी का निधन हो गया है, वह किस राज्य के पूर्व राज्यपाल थे? तो केसरीनाथ त्रिपाठी की अगर हम बात करें तो वह पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल थे। शरद यादव का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो शरद यादव पूर्व केंद्रीय मंत्री थे जिनका 2023 में निधन हुआ है। वाल्टर कनिंघम का संबंध नासा के किस अंतरिक्ष कार्यक्रम से था जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो दोस्तों नासा का एक कार्यक्रम था अपोलो, तो उस कार्यक्रम का हिस्सा थे कौन? वाल्टर कनिंघम, तो इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। सुमित्रा सेन का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो सुमित्रा सेन की अगर हम बात करें तो वह एक गायिका थी जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। वेनेडिक्ट सोलहवें का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों वह एक पोप थे जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। फुटबॉलर पेले का निधन हो गया है, वह किस देश से संबंधित थे? तो प्रसिद्ध फुटबॉलर पेले का निधन हुआ है तो वह ब्राजील से रिलेटेड थे। विक्रम गोखले का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों विक्रम गोखले एक एक्टर थे जिनका 2023 में निधन हुआ है। लास्ट क्वेश्चन है, सुलोचना चव्हाण का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो दोस्तों वह एक लावणी गायिका थी और लावणी जो है ये महाराष्ट्र से रिलेटेड है। तो याद रखिएगा सुलोचना चव्हाण जो है वो एक लावणी गायिका थी जिनका हाल ही में निधन हुआ है। तो दोस्तों ये थे 2023 के प्रमुख निधन। आपके लिए एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। गूफी पेंटल का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर।